पून परमात्मा पाप करमदंड को भी काट सकता है अभी तक जिस भी संत्वा महापुरुष से मिले उन्होंने यही बताया कि पाप करमफल भोगने से ही समाप्ध होगा वो प्रभु कौन है जो पाप करम को काट देता है वो काल के बंधन से छोड़वा देता है उसका क्या नाम है पूजा की विधी क्या है किर्पया अवश्य सुनिये जगत गुरु तत्वदर्शी संत्रामपाल जी महराज के अम्रिक वज़ा सर्वानंद की आँखों के सामने अक्सर चेंज हो रहे हैं और फिर ये पढ़कर बैठ गया कलेजा पकड़कर वहीं का वहीं अख आँखों के सामने अक्सर चेंज होगे तो हम ज़्यादा इस बात ने पसंद करें हैं अब कबीर साहिब से धर्मदास जी कह रहे थे कि वह गवान ये लोग तो जादातर चमत्कार को मानते हैं आपको चमत्कार करया करो परमात्मा बोले वाई जो चमत्कार करता ना वो संत नहीं वो तो धैड़ आदमी निकम आदमी होता है और जिससे चमत्कार ना हो वो भी संत नहीं संत साधना बताता है अर उससे अपने आप समत्कार होंगे एक नहीं सोफ़ो होंगे वो करते नहीं, अपने आप होते हैं, संत ने जिसे चमतकार नहीं हो तो उसकी माँ बोली रहे विद्वान बेटा, मैंने तो तेरे को जनम दे कर माँ अपने आपको जो है ना दिकार मानती हो अपने जनम को, ऐसा नालाएक बेटा मेरा पैदा हो गया माँ की बात नहीं मानता, तो आज बाकी सारी मान्या करता था जब ने बोला, माँ अब मान दूंगा, अब माननूंगा क्यों सारी अकल ठेकाना आगी, गर्म मा की दुर्गती हो रही थी, वा ठीक हो रही तब भी ना जचीश मुर्ग कैप, मान बढ़ाई के वुखेक है कहने लगा, अब माननूंगा, मा सचमुच बगवान है उन्होंने एक परसंड किया, उन्होंने सद्गरंथ का नाम लिया, मैंने खोल कर देखा, मा सचमुच यही लिखा है लेकिन एंकार वस मैंने जूट बोली, कि ऐसा नहीं लिखा है, यह जूटा है मेरे से महान गलती होगी, मा इभी कैसे क्या मू लेकर जाओ उनके पास उसकी मा बोली बेटा मेरे साथ चल मैं मा हूँ तो बेटा है तेरा जीवन मुझे आज दिखाई गया, पहले तो मैं गरव करती थी, मेरा बेटा बड़ा विद्वान हो गया बेटा बड़ी कमाई करया करेगा लेकिन बेटा या कमाई बाड़ में जाओ, असली कमाई तो राम नाम किये जो सचा नाम और ग्यान उस संद परमात्मा के पास है मेरा बेटा बड़ी था, मुझे गणा दुख था, आज मेरी आत्मा गदगदोगी, चालतने नाम दिवा के लाओंगी जा का अपने बेटे को नाम दिला के लाई सुक्सम वेद में लिख्या कि सोए मात सराये जो पुतर दे उपदेश और सकल नार वेविचारनी यूँ कहता है सेस कहते हैं वो माता को सराये जो अपने बच्चे को भगती पर लादे ना दो दुनिया बच्चे पैदा करें पसुओं की तरह उसका कोई यूज नहीं क्योंकि मा का असर बच्चों पर बहुत होता है क्योंकि ज्यादा संग मा का करते हैं इसलिए माता जैसे बच्चनी मा होगी तो बच्चों पर बच्ची का असर गिराए गिराएगा कुदरती होता है और माता वही सराये जो पूतर दिलावाए उपदेश मा की वही सराये माता है जो अपने बच्चों को अपनी संतान को दिख्षा दिलवा दे नाम सचे गुरू ते जला दे अब उसके बाद सर्वानज़गी कोई नहीं मानने सारे बरहमनों उसके नफर्द करने लगे तो जाट तर डाल दिया तो कित जोगा नहीं छोड़ रहा तरे ओपर जादू जनतर कर दिया उस जुलाए नहीं और वो तो ऐसे ही करता है जो उसके पास चला जाता है उसको अपना बना लेता है अपना तो बनाता ही बनाता है लेकिन वो ऐसे सुख देता है वो रतन देता है जो तुमें खोड़ जैसे नहीं मिलता लेकिन जादू जनतर नहीं वो प्यार और सचे ग्यान से अपना बनाता है और यही पर यही हमारे लिए बदनादास को बदनाम कर रखेता रियाने वाड़े इन अकली संतों ने जनता को वर्मित कर दिया वो तो पता नहीं कैसा जल पिलाता है पता नहीं कैसा अमरत वो परसाद खिलाता है मिश्री खिलाता है उसी के हो जाते है तो यह यह तिनकी आदत है बकवाद करने की तो वह भगवान के साथ करा करते अब यह आने वालों से पूछे उनको क्या खिलाया है उनको वो अमरत ग्यान खिलाया है ऐसा सुख दिया है ये सारी साथ दिनम नहीं भूल सकते तो ये कैसे दूर हो सकते तो इस परकार प्रवात्मा ने उस सारदा को और सारदा के प्रिवार को सुखी किया और सरवानद ने त्याग दी सब बकवाद के सच मुचमत जीवन नास कर रहा था ये फोकट की महिमा बनी हुई थी ये दो दिन की विदूता थी मर्त्यू के उपरानत को एक नहीं पूछने वाला पता नहीं कहां जर्म होता तो इस परकार प्रमात्मा जब आते हैं तो ऐसे अपने भक्तों को अपने बच्चों को अपना ग्यान कराते हैं अच्छी आत्माओं को मिलते हैं तो प्रमात्मा ने कहा कि संसार के अंदर ये थी आप जीने अच्छी तरह जीना भी चाते हो तो मेरे गाइड लाइन के अनुसार आप चलो जो मैं बताता हूँ ऐसे अपने आप को ढालो और फिर देखना उस मालक की मौज कैसी होगी है इस परकार प्रमात्मा ग्यान सुनाया करते थे हिंदू और मुसल्मान जितने भी धरम गुरू थे प्रमात्मा के ग्यान के सामने नत्मस तक होगे थे अब समाधान इतना सुक देते थे दुनिया गुनगाती थी ब्रहमन रोकते भी थे तुम कहां जा रहे हो जो लाहे के पास ब्रहमन होकर के बहुत से ब्रहमन दुखी भी उनके सिस होगे थे ऐसे मुसल्मान भी आते थे उन्होंने वो निमाजादी करना बंद कर दी थी तो वो मुसल्मान बच्चों को दुखी करते थे जो भगवान के से सोगे थे तो उन्होंने सोचा कि ये ने तो मारने से मर रहा है कबीर साहब को बहुत बुरी तरह यातनाई दी थी एक जेरे कुए में डाल दिया सो डिड़ सो दो सो फुट गैरा कुवा था उसमें जल नहीं था उसके अंदर डाल के उपर से छड़े कांकर मिट्टी गोबर गारा ठोक दिया उपर थे और सेक तकी और साथ में अन्य मसल्मान बड़े खुस होए थे कि हमने खत्म कर दी इसकी लीला जब वो सिकंदर लोधी के पास पहुंचे ये बताने के लिए सेक तकी और उन्य दो उनको दबा कर आए थे सेकड़ों की संख्या में सिकंदर लोधी के पास गए कि आपका भगवान की आहिलिल्ला हमने खत्म कर दी है वो मिट्टी में दबा दिया है खत्म हो गया तेरा अल्हा सिकंदर लोधी ने कहा कि आप किसकी बात करते हो कि तेरे कबीर अल्हा की बनक की दुलाए की कि वो बैठा मेरे कमरे में उनको बला कर दिखाया भगवान वही बैठे थे फिर उनको जल एक उबलते हुए सरसों के तेल के कड़ाई में डाल दिया भगवान को परमातमा जले नहीं सिकंदर लोजी ने टेस्ट करने के लिए क्योंकि सेक्ट की ने सिकंदर लोजी से कहा था कि इसने तेल की तासीर को ठंडा कर दिया जद्दू जंतर जानता है यब ये गर्म नहीं रहा इसलिए ना जलता ये सिकंदर लोजी ने सोचा मैं टेस्ट चेक करता हूँ सचमुच ये गर्म है के भी नहीं तेल उबल रहा है नीचे लकड़ बाल रखे इतना बड़ा कड़ाया प्रमात्मा ने कहा राजन इस पीर के कारण अबना जीवन नास मत करना इसमे उगली ना दे दिये उगली नी पाऊगी तिरी टोई भी ढुंडे से नहीं मिला इकट रियागी इतना गर्म है ये सिकंदर लगी करना जटी कबीर जी ना जलते मेरी उंगली का के विजली रहेगी जो ही उंगली दी जितनी उंगली तेल में गई थी उबलते हुए में उतनी कटके अलग होगी बेहुस हो गया वो राजा राजा बेहुस हो गया तब प्रमातमा तो कढ़ाय से निकल कर आए और उसको पहले तो उन्होंने बैदवूद साथ थे ट्रीटमेट करने वाले साथ होते है राजा के उन्होंने होंस आस में लाए ठंडा पानी मारमूर का उंगली पानी डाला राजा होंस में आगया और इतनी पीडा ची फिर बेंस हो गया फिर होंस में लाए फिर इतनी पीडा ऐसे नियंगली कटी की फिर बेंस हो गया तब प्रमातमा तो उसकी पकड़ के उंगली ये पूरी कर दी वा कटी हुई भी ना रही जली हुई भी ना रही अब तब हिकंदर लोजी खड़ा हुआ है सीने से लगाया सब के सामने बगवान को अर उसे में उपस्तीत हजारों की संख्यामन जो देख रहे थी बगवान को कि नहीं मर्यार नहीं जला हजारों की संख्यामन देख सित हुए नाम लिया जल्जे कारकरी कबीर भगवान की अब इस तरह पंड़त और इनकजी मुलाओन बगवान के साथ वो सभी किरिया करम कर लिए जिसे ना तो वो मरे ना ग्यान से हारे तब उन्होंने एक सकीम बनाई कि इसके नाम से जूठी चिठियां डाल दो रिशीव रिशीव है जितने भी मंडले इस वर साथ दूसंत डेरें वाले उनको और ये खाना खिला नहीं पाएगा तीन दिन का बंडारा लिख दो और साथ में लिख दो कि परतेक बोजन के बाद एक मोहर देगा सोने की दस गराम सोना और एक दोहर एक कंबल बहुत सुन्दर पहले इसकी खदरकी होती थी दोहर यानि सबसे अच्छा और बहुत सेथ लोग ही दोहर का परियोग करते थे ऐसा था वो खेस टाइप हो यानि खेस समझो डबल खेस है और बहुत कीमती होते थे कहा कि एक दोहर देगा एक मोहर देगा तीन दिन का भंडारा होगा देसीगी का देसी होता था पहले तो और सभी आना सभी मडलेसरों के बाद सादू संतों के डेरों में वो चिठियां बेज दी अब ये डेरें वाले बाबा भक्त जो गाउन खोड़ घर छोड़ कर गए भी थे वो भी तो बगवान के बच्चे थे परमात्मा ने परमात्मा के लिए तो भटक ही रहे थे पर नकली काम नकली साधना कर रहे थे उनका दुर भग गए था अब उनके अंदर यही उन डेरों के जो मुख्या होते थे संत उन्होंने तो वो जितने बच्चे सो पचास उनके पास गर ताकर चले गए थे तो उनकी विवस्था करना भी उनका उन्हीं की जम्यदारी थी इसलिए उने सुने सोचा के सब को ले चलो कोई लूले लंगडे विमार थे वह भी सारे ठालिये और पहुंच गे कबीर जी के नाम पर पूरा डस दे रख्या कबीर पूतर नीरू जुलाहों की कलोनी के पास और वहां ग् तो अठारा लाग सादू संथ पूरी दर्टी के पर चुई के अपने सिष्टों समेथ और कासी वाले तन्यारी रहेगे जो वहां के लोग थे आसपास गे अठारा लाग ते बहार के आई हुए थे और पहुंच गे वहां पर रवी दास जी ने पूछा भी कहां से आई हो सा यहां पर तो उन्होंने बताया के कासी वालो तुम कौन सी दुनिया में रहते हूं तुम्हें मालूम नहीं हम इतनी दूर से आगे हैं यहां बहुत बड़ा भंडारा है कोई कबीर नाम का सेथ है और वो तीन दिन का भंडारा करेगा रविदास जीर कबीर जी ज्यादातर इकठी रहते थे रविदास जी ने पूछा भी तुम्हारे पास कोई पतर है अगञां देखो यह पतर है उन्हों पड़ कर सुनाया रॵिदास जी टो अन्पड थे रॵिदास जी गय थे फरैसं अने सुवह सुगे उन्हाइं कितके फरैसं तें उन्हाज बिगडगी बाद सारी वाई कबीर जी को बताओं जाकर के आद तो नास कर दिया इनोंने कितने जोगे नहीं छोड़े रवी दास्टी ने कहा कि महाराज आद तो जुलम कर दिया ऐसे ऐसे आपके नाम से और एक चिठी लिख रखी है कि तीन दिन भंडारा होगा एक दोहर एक मौहर पर तेक भोजन के बाद सुबह दोपैर स्याम चे कितनी बार खाओ जो भी रोटी खाएगा उसको ये मिलेगा और सब मिठाई होगी और जहां तक नजर जाती है वहां तक सादू संदू और जनता जिखाई देती है प्रमात्मा बोले बैठ जया और विदास जी बैठ जो चनता ना कर आम जिसके आसरे बैठे हैं आप इज़त राखेगा और नहीं तो रात रात आज दिन पूरा कर लेत हूं रात नैम अपने सब परिवार को लेकर मुझ बोला परिवार था बगवान का ना को मात-पिता थे ना उनके पत्नी थी ना उनके बच्चे थे लेकिन नीरु नीमा कमल के फूल से ले गए थे उठा करके वो मात पिता के रूप में मूँ बोले मात पिता एक लड़का एक लड़की ऐसे मुर्दे जीवित करे थे वो बच्चे मालक के साथ परिवार के रूप मरे थे तो इसलिए मालक ने परिवार भी पालन करके हमें एक ट्रेनिंग दी थी कि आप जी मेरी तरह रहो इतना विश्वास करो भगवान पर दान धनम बक्ती करते रहो और फिर जो तुम्हारे उपर कोई आवेगी समस्या तो मैं कैसे साथ दूँगा ऐसे दूँगा अब क्या हुआ रविदास जीन सारी कहानी बताई भगवान ने कहा कि बैठ जाओ कुंडी ले लगा राज का दिन एक दिन काटना है सूबह निकल जाओ रात को माप निकल जाओ यहां से अब उदर से क्या हुआ परमात्मा पहुंचे सत लोक में एक रूप में वहां बैठे हैं माला हाथ में लेकर और पहुंचे गे सत लोक में वहां से संदेशा कर दिया कि तियार करो इतने विक्तियों का होदन तियार करो सत लोक में कहते हैं बिना गणती के बैल आत्माओं को मालक ने बैल मुनाया उनके उपर फिर बोरे रखे उन बोरे में पके पकाई भोचल उसमें एक बंजारा होता था बंजारा बंजारे होते थे जो बैलों पर समान रखके ट्रांसपोर्ट करा करते थे कहीं से खांड पर लाते दूसरी जगे से बाजरा ले आते ऐसे वो अपना ट्रांसपोर्ट करते थे बिजनिसमेन थे उनको बंजारा कहते थे बिजनिसमेन यानि विपारी लोग ऐसे करते थे तो इस बंज एक अपना ही दूसरा रूप बनाया कभीर भगवान ने के सो नाम दरखा बन जारे का और नो लाख बैलों के उपर ठारा लाख विक्तियों का सामान बना बनाया सत लोग से लेकर एक पलक में पिर्थ्वी पर आ उतरे अब कासी से थोड़ी सी दूर उतर के और ऐसे आ रहे हैं अब परमातम गरीबदास साहिब जी ने बताया है कि उन बैलों के पैर जमीन पर नहीं टिकते थे जमीन से 6 इंच उपर चल रहे थे अब उनका किसका धान जाए ये पैर की टिके बैलों के वह तन्यों जेखें थे बर्फी कहा रखी है कुण से बोरे में जलेबी कुण से में है उन बैलों से कहले ना जेना साहिए और साथ में फिर सेव काई थे सत लोग से ही सेवादार यहां सेवा करने वाले वो और न्यारे थे आके मेंटों के अंदर टेंट लगा दिये मेट बिचा दिये और बंडारे की आवाज लगा दिये क्या हूसा दूसन तो बोजन खाओ कबीर बगवान की तरफ से बंडारा त्यार है होगे शरूर अब उदर भोजन खा रहे हैं जैजयकार वुला रहे हैं वह धन है ऐसा भोजन कभी खाया नहीं कभी देखा नहीं इतना सवादिष्ट भोजन कहीं नहीं देखा आमने बंडारे बहुत करे हैं बहुत खाये उदर से सेख तकी ने सिकंदर लोधी राजा दिली के बादसा को भी चिठी विजवा दी और सेख तकी ने पढ़कर सुनाई कि राजन आपके गुरू जी भंडारा कर रहे हैं आप चलोगे कब शिकंदर लोधी कहा कि वो भंडारा कर रहे हैं और मैं ना चलू ये कैसे हो सकता है अवसे चलूँगा टारी करो अब वह पहुंच गे सेख तकी इसलिए लाया था उनको दिली से कासी ले गा था कि आज इसकी फड़क निकल जागी राजा की क्योंकि कबीर तो भाग गया होगा राज छोड़ गए नगरी को और लोग उसको गालियां दे रहे होंगे पहले चिक्ठी डाल दिया भोजन निकला रहे हो कहां गया उसकी तोड़ दो जोंपड़ मकान को और राजा को भी पता चल जागा इसको अल्लह कह रहा था भगवान बतावत सांगा जब सिकंदर लोगी हाथी पर बैठ कर वहां पहुंचा तो देख्या भंडारा चल रहा है जय जयकार हो रही है सेखतकी ने पूचा कि भंडारा कौन कर रहा है कि कबीर सेठ कर रहा है कबीर सेठ कर रहा है कबीर सेठ कर रहा है खाने वालें तक सेठ दिखे दाव वास्तों थे भी सब सेठन के सेठ सणूरा है जू मकरा सब सेठों के सेठ हैं वो सब मालकों के मालक हैं हम पैचान नहीं प पूछा कि कबीर जी कहा है कि वह बैठे हम ये तो मालूम नहीं कबीर जी कहा है पर एक इस्तंबू में बैठा एक विक्ती वो सब अरेंजमेंट वो कर रहा है दूसरा रूप बना के केसो नाम के बंजारे का एक अलग से टेंड में बगवान बैठे सिकंदर लोधी शेक तकी नहीं पूछा शेकंदर लोधी ने पूछा कि आप कौन है आप क्या लगते हो नाते में कबीर जी के उसे ने कहा केसो ने कहा कि मैं कबीर जी का पगड़ी बदल मेतर हूं यार हूं और उसने मेरे पास एक संदेशा भेजा था कि मेतर एक छोटा सा बंडारा करना है तीन दि आपको समान लेते आईएगा अब शेक तकी की तांके फटी फटाई रहेगी कि इसने छोटा सा बंडारा कहते हैं लाखों लोग जीम रहे हैं शेकंदर लोधी ने पूछा कि कबीर जी कहा है कि कबीर जी अपने विरसराम करें अपने घर पे बैठें क्या आए नहीं वो क्य आएंगे भी कब आएंगे शेकंदर लोधी ने पूछा केसों ने कहा कि वो मर्जी के मालिक हैं रजा होगी जबा जाएंगे उनका दास जो बैठा है उनको क्या हो सकता है ने की जी किता है गद गदातना होगी और सेक्टकी की मासी मरगी कि हो तन्यों लेगा था सेंगायर कराजाना है अक आज यो तेरे साथ पूरा हो जागा रो जागा भागे कबीर तो भाग गया होगा यो फिर मेरे उपर पूरा विश्वास करेगा मुझे ही मानेगा कहते हैं वजीर और फकीर ये नकली ये दूसरा निश्वाया करें नहीं तो कभी वो तो पेट पकड़ कर बैठ गया अग जलम हो गया वह आज भी ना बाग गया ये तो ओधर से सिकंदर लोजी ने कहा कि मैं कबीर जी के दर्शन करूंगा दर्शन के लिए चल पड़े साथ मैं सैनिक थे और अंग रख सकते हाथी पर विरा जमान था पहुंच गया कुटिया में कुटिया के पास खड़े होगे और उतर के नीचे सिकंदर लोजी ने जैसा भी उखट खटाया दर्वाजा प्रमात्मा की कुटिया का रविदास जी कहन लगे के महराज जी ये तो आगे दिख़ा यहाँ पर भी प्रमात्मा बोले वो लो मत अपनी बज़न का रविदास दर्वाजा ने खोल लेंगे और आप पचले जाएंगे कुवार्ड पीठ के सिकंदर लोजी ने कहा कि हेप कबीर जी हेप गवन रविदास दर्वाजा खोलो फिर कहा कि मैं सिकंदर लोजी आपका दास आया हूँ दिल्ली से आपके दर्सन करना चाहता हूँ दर्वाजा खोलो परमात्मा ने कहा कि राजन दर्वाजा नहीं खुलेगा दिन में इन लोगों ने मेरे साथ बहुत बत्तमीजी कर रखी है मुझे जीने नहीं दे रहे यह यहीं चाहते हैं मैं यहां से भाग जाऊँ रात को मैं चला जाऊँगा मेरे नाम से जूठी चिठियां लिख रखी हैं लाखों लोग मेरे दौर पर खड़े कर दिये हैं मैं गरीब आदमी अपने बच्चों का मुश्कल से कपड़ा बुनकर गुजारा कर रहा हूं परिवार का यह वगवान मैं कैसे उनको खिलाऊंगा मेरी तो बेजती कर दी मैं तो जाऊंगा मुझ कैसे दिखाऊंगा अब शिकंदे लोग जी कहने लगे वगवान आप मुझे नहीं बैका सकते मैं आपको समझ चुका हूं आपने क्या रंग लगा रख्या वहाँ जाकर देखो दाता जैजैकार हो रही आपकी आपने ठाठ कर रखिया आपके नाम से भंधारा चल रहा है यह परमात्मा आपने मुझे नहीं बैका सकते आप आप संसार को बैका सकते हो आप पूरन परमात्मा हो आप अल्लाहु अक्बर हो आप खुदा धरती पर उत्रे हो ऐसा भंधारा कि देख्या ना सुनाता ता सब जैजैकार हो रही है आपका दर्सन करना चाहते है जिग्यासु के कौन है वो मा परूस जिसने ऐसा मुहन भोजन हमें कराया है आप दर्सन दो दाता एक वर करतारत करो आपके बच्चों को तो परमात्माने का रविदासी खोल देख़ड़का जो ही दर्वाजा खोला सिकंदर लोदी मुकड समेट डंडवत परनाम किया चरणों में आदा दुरौजे से बाहर आदा दुरौजे में और खड़ा होगा बाहर कुटिया में कुटिया से और कहा माराज एक वाज दर्सन दो मेरे साथ चलो तब कहते हैं परमात्मा जब खड़े हुए आसमान से एक मुकट आया मुकट जिलमल जिल्मिल करता हुआ शर्क के ओपर ताज और जो ही बहार निकले तो आसमान से फूल बरसने लगे कबीर बगवान पर वोई होई सिकंद लोधी ने रुवी दास जी चमर ले रहे थे क्योंकि वो तो पक्के सेवक थे उनके सेवा करा करते थे चमर से पीछ़े-पीछ़े सद्धा से चमर कर रहे थे तो शिकंद लोधी ने कहा के है भगत है माराज आप तो डिल्ली सेवा करते हो मुझे भी दास को कुछ सेवा दे दू मैं अभी अपने करम बढ़ा लू यह चमर मुझे दे दू सिकंदर लोजी ने रविदास जी से चमर ले करके और वगवान पर चमर करने लगया दिल्ली का समराथ उस दानक जुलाए पर आथी पर बठा लिया परमात्मा ने दुन्नों रविदास और परमात्मा कबीर जी को और आप बैठे के उपर सारी कासी की उस बजार में पहुंच गे जहां भंडारा चल रहा था तो भी देख रहे हैं कि ये है कबीर क्या ये है कबीर कि कौन है कबीर सब बता रहे हैं कि ये है कबीर जिस पर सिकंदर राजा चौर कर रहा है ये है वो सेट कबीर जो भंडारा कर रहा है सब देख रहे हैं कि वाह वी वाह कितना सुंदर कितना सांत चेरा है कैसा वगवान जैसा सरूप है और भोजन कैसा मोहन खिलाया भै धन है सेट तू धन है सेट तू सब खा रहे हैं और कह रहे हैं आपने ऐसे भोचन खिला दिया परतेक को दोहर अरेक सोने की मोहर और डिद्दे विदा की जा रहा है सब ज़ज़कार लाइन लगा रहे है अब सारे गूम करके फिर एक एक भगवान का बच्चा गया सत लोग से आया हुआ सेवक और हाथ जोड़कर का कि भगवान आपका मित्र याद कर रहा है आपको कबीर जी आपका मित्र केसो याद कर रहा है शिकंदर लोधी और वो हाथी से उतर कर सारे और पहुंच गे उस टेंट में जा केसो नाम से भगवान दूसरे टकत के उपर बैठे थे बहुत सुन्दर बैड के उपर कफड़ा सुन्दर सफेद बिचा हुआ था जब शिकंदर लोधी और कबीर पर मातमारवी दास जी जब पहुंचे उस टेंट के अंदर पर वेश किया अपने आप एक टकत आकर बैड अपने आप वहाँ डल गया सेकंदर के अंदर जब पूर्टर मौयागरा सिस्टम ऐसे बैड बिच गया उसके उपर सुन्दर चदर बिच की सफेद चारों तरफ लाल हीरे मुत्ती जड़गे चारों तरफ जालरों की तरह और कबीर जी केसो ने कहा बैठो भगवन आपका आसन त्यार है परमातमा उसके उपर विराजमान होगे टेंट के चारों तरफ से सिलिंग खोल दी और कहते हैं आठ पैर तक 24 गंटे तक परमातमा ने बाद सत्संग किया केसो नाम परसन करते हैं केसो रूप में स्वेम उतर देते हैं केसो परसन करता है परमातमा उतर देते हैं और लाखों की संख्या में जो भोजन खाने आए थी स्यानों तरफ बैठ कर और सत्संग सुन रहे हैं परमातमा की सुरिली आवाज लास्ट तक सुनाई दे रही है सब ने ज्ञान सुना और ज्ञान सुन कर कई लाखों ने दस बारा लाख विक्ती परमातमा की वो बच्चे सेस्बने उनसे दिख्षा ली और करतार सुए मैं रोवत हूं श्रिष्टी को ये श्रिष्टी रोवे मोहे गरीब दास इस योग को समझ न सकता को अब वो सादो संद घर छोड़का बगवान के लिए जंगलों में पड़े थे उन बच्चों को उन दुस्टों ने तब सोचा था उसकी बेजती करूं और परमातमा को सोरे थे करन दे कठ्थे इनने मैं आड़े देखनेंगा ना मन बुलाने पड़ेंगे कि तब यो कठ्थे भी ना होते मेरे तता है यही कठ्थे तब कर देंगे इनने वो कठ्थे करवा दिये फिर वहां ग्यान सुना दिया और उनके सारी उमर का धन दे दिया कि मेरे नाम से तुम भटक रहे हो पर मुझे पैचान ना रहे इन डेरों में थारा सुकत सांस कट जागा टाइम पास हो जागा मांगते ना फिरोगे और यह बगती कर ले ना जो मन ने दे दी तुमारे को बगत डिसकस करते हैं के जी वहां तो तीन दिन बंडारा चल्या और एक तीन एक दिन में तीन तीन बार तब भोजन जरूर कर रहा होगा और बेईमाना ना पांच पास पर भी कर लिया गोजो के ने दोर मोर लेन वाला ने तो जितनी बार खावां थे नियों नहीं कहा था अगुआ कोई क्यों खावाई खा गया था नग्या फुनात्माओं वही कभी रगवान यह भोजन करवा रहा है आप देख रहे हैं दिन राज लाखों बंगत आते हैं और कितनी बार कोन क्या खाता है बाप कभी अपने बच्चों से कहता तो क्यों खा रहा इतना खिता है खा तेरी खा तर खुला दर्वार लेकिन वो प्रमात्मान ने जो वहां ली लाकी हुआ कुछ भिन थी और उनों ने वो भकत कहरे थे कि एक वेईमान के पास तिन दिन चारश्य बाऱ रोटी खाने से तीन दिन चार तिये बारा बारा ता दो रौगी होगी दो हर बारा और बारा मोहर यानि बारा गराम सोना वो ठाके को कर ले गया होगा उन्हें और उनका करेंगे क्या सिर में मारेंगे तो उनका क्या करेंगे उनने तो तरिका अपना रख्या है दोर को भी बेचेंगे रोजी रोटी के लिए हर मोर भी बेचनी उनने के करना रोजी रोटी के लिए तो परमात्मा ने उनके जीवन का धन दे दिया और नाम दे दिया बगती का तो पुन्हात्मा उन्ह मैसे हो तो माज जी हो तो 60 लाक मैसे जब वो चलने लगे पंदरा मेंट में दस मेंट में टेंट पाड़ के आ रहे थे सेवक सत लोग थे बच्चे आपके भाई बेन मेंटों में कठे करके बैला को उपर जरके और चालते कर दिये परमात्मा उकेसो बोला भी चलो मैं आ रहा हूं ले चलो काफिले को जब वो निकलने लगे दरिया को पार करके गंगा फुल भव थी उपर तक फुल दरिया एक दम छचचछए इंच पानी रह गया जल और सब जब निकल गे ना परली साइड में वो फिर बरके चल पड़ी कोई उदर देख राठार वो क्या हो गया कंगा इतनी डाउन कब कैसे कभी नहीं मारती कुछ देर के बाद वो फिर उपर ना आगी वो तो बात भूल भा लिए अब वहां केसो खड़ा कबीर परमेशवर खड़े सिकंदर लोधी खड़ा सेक तक ही खड़ा अब सेक तक ही क्या कहता कि चलो राजन सिकंदर वादशा चलो अपने वहां चलेंगे दिल्ली में ऐसे सो भंडारे कर दें इसने तो महोच्छा सा किया है ये को भंडारा था इसका अब सुक्सम वेद मगरीब दास जीन कहा है पनात्माओ महोच्छा क्या होता है और येक जोनार क्या होती है महोच्छा तो उसको कहते है जैसे किसी बरा मन ने बता जिया तरह पुत्र मर गया और उसकी ये क्रिया कर दे तो बात बने ने तो दुखी हो रहा है इतने कपड़े लादे इतने फलानी चीज लादे तो वो नकली सा सोदा लिया करें और दुखी होकर रोता हुआ ऐसा टाइम पास करने के लिए पैसा लगाता है कि किसी तरह एक बार यू हो पीछा छुटे और एक किसी के लड़का हो जा कई वरसों के बाद फिर वो खुले दिनते हैं जवनार जग करया करता जग तो वो खुले दिनते हैं पैसा लगाता है कोई कुछे खाओ खुशी का ठेकाना नहीं है उसको जग जवनार कहते थी जीवनार जग जीमनवार जवनार माने जीमनवार तो उसको तो कहते हैं जीमनवार जवार यानि जगजोनार और उसको कहते हैं महोचा जो किसी के मरे वह पर रुच्ता हुआ अज़ आदमी दुखियास मन से करता है कंदुसी से रखता है तो क्या कहते हैं गरीबदास जी कि कोई तो कहे जगजोनार करी है और कोई कहे महोचा और बड़े बड़ाई करया करें ये गाली का ड़ूद था कहते हैं ऐसे भंडारे को देख कर और सभी तो जो कह रहे थे रहे सा भंडारा के दर देख ख्या ना सुनया ऐसा भोजन ऐसी विवस्था और ऐसा दान किया और सेखतकी जलता भुनता इरसा वस कह रहा था इसने क्या करें तो महोचा किया है महोचा आम सो कर दें ऐसे ऐसे तगरीबदास जी कहते हैं कोई कहे जगजोनार करी कोई कहे महोचा और बड़े बड़ाई करया करें ये गाली का ड़ अच्छा ये उच्छे लोग मिश्राय करें ऐसे पुन के करम को तो उसी समय जब ये बात सेखतकी ने कही पीर ने, मुस्लमान पीर ने उसकी जुबान के ताड़ा लग गया जीब को अद्रंग मार गया गुंगा और सुनने से बैरा हो गया भगवान ने नहीं किया भगवान करते तो उसको पहले ही कर देते उसने पता ने कितने कुफर तो ले थे उसके करमों ने मार कर दी मर गया फिर वो तड़फ के भगत के सेखतकी गुंगा और बैरा हो के जीब को अद्रंग मार गया वो तो है एक पासे अब क्या होता है कि सिकंदर लोधी ने कहा कि केसो जी आपका काफला चला गया है वो आपकी इंतजार कर रहे होंगे आप गए नहीं और फिर ये देखा कि कितनी दूर चला गया होगा सुब ने देखा दरिया पर खड़े थे साथ में होई रहा था सक्संग बनारा तो देखा भी काफला नौ लाख बैल है इन्हों जागी तक एक माच्चिस में डाल देगा कोई डिबिया में दो तो दूर तो जाते दिखोंगे वो सामने देखा और ना कोई बैल था ना कोई बन जारा था वो जाचुके आकास में दिखे भी ना दितने दूरी पहुंच गए अब सिकंदर लोधी ने कहा कि है केसो वो बैल कहा गई केसो ने कहा कि जहां से आये थे वहां चले गई कि कहां से आये थे कि सत लोग से आये थे और ये खुद परमातमा खड़े हैं ये कबीर जी यही सब जीला कर रहे थे पक्तो यह आपको भूल बलया कर रहे हैं इतना कहते ही केशो भी उस कबीर परमात्मा के सरीर में देखते देखते समा गए अकेले कबीर परमात्मा रह गए दो हुठोर है एक तूब या एक से दो गरीब दास हम करने तुम आए हो मगजो अनंत कोट बरमंड का एक रती नहीं भारे सत्गुरु परसकबीर हैं ये कुल के सिर्जन हारे हम सुल्तानीना नक्तारे दाद्दू को उपडे सदिया जात दुलाखा वेदन पाया का सीमा है कबीर हुआ अपने आत्मों आज जो आप दास ने आप से प्रात्ना की थी सुप्राहरम मैं के परमात्मा एक लीला कर रहे थे कि आप जीने ये जी परमात्मा पाना है तो मुझ की जैसे मैंने वो तेक रोल कर रहे थे हमारे लिए मैं कितना गरीब था कबीर जी के हमें दिखा रहे हैं कपड़ा बुनता था बचे हुए को भी दान करता था और विश्वास पूर्ण रखता था अपने वगवान पर मालिक ने मेरे लिए क्या किया यानि खुद तो थे ही वो पर हमारे भी को एक्जम्पल बता रहे हैं कि तुम भी इतना विश्वास मेरे पर करोगे तो तुम्हारे लिए ऐसे खड़ा मिलूगा तुम्हें मैं साइं इतना दीजियो जामे कुटम समावे और हम भी भुखे ना रहें अतिथी ने भुखा जावे अब जेखो उस दिन कितना परिवार था परिवात्मा का अतिथी कितने थे ठारा लाख और तीन दिन मोहन बोजन, लड़ू, कचोड़ी, पकोड़ी, जलेबी, अलवे, खीर और सुका सिदा, निखांड, चावल मिठाई, दाल, सुकी भी ले जाओ बेईमान थे नो सुका सिदा दे, सुका भी ले जाओ सतलोक में कोई कमी नहीं किसी सथा, किसी वस्तु की तो कहते हैं, मेरे द्वार पर अठारा लाक अतिथी आगे, और वो बीचे काती है तो आपकी कौण सी समस्चा है, जो भगवान हल नहीं करेगा, यदि आप ऐसे रहोगे, जो मैं विश्वास के साथ भगवान परासरी तरह कर, कोई संग्रह नहीं कर रहा था तो परमात्मा कहते हैं, यदि आपने संसार में भी कोई नर्भे जीवन जीना है और आपदाओं से बचना है, और मुक्स प्राप्च करना है, तो मेरे परतेक वचन पर विश्वास करके मरिया दामर हो और जो मेरा दास आएगा, उस पर विश्वास करके वो नाम ग्रैन करके में बगती करो कहते हैं, बगती बीज होए जो हंसा और तारू तास के एकोतर वंसा जो आज इस दास से नाम लेंगे, उनकी 101 पीडी पार होगी, 101 पीडी ये भगवान में बोले तो 101 पीडी पार होगी और आपका भी मुक्स होगा, और जिन पित्रों के आप सराद सुरूद कर डागाद करके दुखी हो रहे हो, आप भी नरक मजाने की तैरी कर रहे थे, वो आपके पित्तर भी दुबारा मुनस्टी उन पराप्त करके, आपके घरों में आके, और वो पराप्ता परमात्मा पूरन ब्रम सारी सिर्ष्टी के रतने वाले कबीर परमेश्वर जी की असीम रजा से, आप सभी पुन्यात्माएं इस सच्चे दरबार में उपस्तित हुए हैं। कहते हैं, लखबर सूरा जोजही, लखबर सावत दे और लखबर यती जिहान में तब सत्गुरु सर ना ले। आप ना जाने कितने जनम जन्मान तरशे परमात्मा की भगती कर रहे हो। लेकिन किन ही भी कारणों से आप पार नहीं हो पाए लेकिन फिर भी परियतन जारी रहा। आप उन पुन्यात्माँ में से हैं परमात्मा कहते हैं जो जन मेरी सरन है ताका हूं मैं दासे गेल गेल ला गया फिरूं जब तक धरती आकासे आप तो एक बहुती अनजान अबोद बच्चे हो आपकी आदत यहां के इस जुटे सुख कोठी बंगले कार इनके साथ खेलने की आदत आपका सुभाव बन गया है और इसमें करोडों लाखों विक्ती यही खेल खेल रहे हैं आपने भी वही करिया फाइनल मान ली अन्ति मान ली आपको नहीं मालूम आपके उपर कितने कितने कहर तूट चुके हैं और आगे ना जाने क्या क्या संक्टों का सामना आपको करना पड़ेगा परमातमा हमें याद दिलाते हैं कि जुटे सुख को सुख कहे ये मान रहा मनमूद ये सेकल चबी ना काल का कुछ मुख में कुछ गोद है अब परमातमा हमें याद दिलाते हैं कि आप जी असंख जन्मों से यहां इस काल के लोग की जूटी सुख्धाओं को प्राप्ट करते हुए आ रहे हो और एक पल में छोड़ कर जा रहे हो आपके साथ ऐसी भूल भूलियां कर रखी है परमातमा आपको ये याद दिलाना चाहते हैं कि आप यहां ज्यादा समय नहीं रहोगे क्योंकि परमातमा कहते हैं कहां जन्मे कहां पाले पोसे और खूब लड़ाए लाड़ ना बेराई से देहे के कहां खेंडेंगे हाड कि पता नहीं आज आप कहां अच्छे बहुत अच्छे माहुल में जी रहे हो आपका लालन पालन भी बहुत अच्छा हुआ है आपके माता पिता बहुत अच्छे धनी भी होंगे लेकिन एक सेकेंड में ना जाने कहां आपकी मर्तु होगी और किन कारणों से हो जाएगी ये परमातमा याद दिलाते हैं कि आप जी को इसकाल भगवान ने मूरख बना रख्या है अब दो चार हादसे आपको गिनवाता हूँ एक समय अरियाना के दो मंत्री कैपडिट मिरिश्टर और सपत ली थी उसी खुशी में हेलिकॉप्टर में बैठ कर जा रही थे दोन्नों ही उसी हेलिकॉप्टर के अक्सिडेंट होने से मर्तु को परापत हो गे पहले भी उनके पास खुश्वी दाएं थी सारे सुख थे अब क्या हुआ उनके पास क्या बचा बगती करी नहीं संसारी इन खिलोनों से खेलते रहे अगले जनम में वो कुट्ते और गधे की योनिया पराप्ट करेंगे एक आंदर परदेश का मुख्य मंत्री उसके स्वागत में ना जाने कितने उससे लाप पराप्टी के लिए सुआर्थी लोग खड़े थे आत्ममाला लिए और वो जा रहा था अपना कोई जलसा जलूस करने के लिए रस्ते में हलिकाप्टर से ही उसका अक्सिडेंट हो गया तीन दिन में साव मिला था गिदड़ गशीट रहे थे उसको जंगल में पड़ा पाया पॉलेंड देश का एक पूरा कैबिनेट यानि जिसमें मंत्री पुखे मंत्री परदान मंत्री सारे मैंपीज पिचाणों सदस्य से बताते हैं एक के जहाज में जा रहे थे बैठके और किसी नेता की मर्चू पर सोक वेक्ष करने जाते मूँ कान गई थे और रस्ते में जहाज अक्सिडेंट गरस्त हो गया दुर्ट न गरस्त हो गया सारे के सारे मर्गे उनकी पता नहीं क्या क्या तमनाएं थी तो यहां परमात्मा कहते है जोटे सुख को सुख कहे ये मान रहा मनमूद ये सकल चबी नाकाल का भाई कुछ मुख मैं कुछ गोद इसलिए परमात्मा हमें क्या याद दिलाते है परमात्मा कहते है यो सोदा फिर ना ही रे संतो ये सोदा फिर ना ही यो सोदा फिर ना ही रे संतो यो सोदा फिर ना ही सोदा बिजनिस बिपार हम जैसे दो विक्टी दो दो चार लाख रुपे लेकर के किसी दूसरे सटेट दूसरे सहर में बिजनिस सोदा करने के लिए गए थे उन्होंने वहाँ पर किराए पर होटल में कमरा ले लिया एक तो उस चार पांच लाख रुपे का सोदा खरीद रहा है बेच रहा है खरीद रहा है बेच रहा है और उसने उससे दुगने तिगने चोगने बना लिए दाम इकठे कर लिए यानि सोदा जिस उदेशे के लिए गया था वो पुझी लेकर उसकी कई गुनाब ढ़ाली और दूसरा सराप पीता है सिनिमा देखता है सैर सपटे करता है यानि जिस उदेशे से वो पुझी लेकर गया था उसी इसको खर्च रहा है खा रहा है अंत में वो पुझी रहित हो तो होटल का मालिक भी उसको कमरे से बाहर फैंक देता है। इसी परकार मनुस जीवन प्राप प्राणी जो स्वांस रूपी पुंजी लेकर के आप यहां आए हो। इस मनुस जीवन के स्वांस रूपी पुंजी का आपने लाब उठाना था, वक्ती करनी थी, मंत्र का जाप करना था। और जो यह नहीं करते वो उस लुटे पिटे बिफारी की तरह अंत में अपना सर्वे कुछ गवां कर और वापस आते हैं कहां पर? अपने मूल सथान पर, अपने घर पर, वहां वो निर्दन हो जाता है, फिर मजदूरी करता है, उसके बच्चे भी मजदूरी करते हैं। और जो अपना उद्ध से पूरा करके आता, वो सेथ और साहुकार कहलाता है। इसी परकार परमात्मा हमें याद जलाते हैं कि आप स्वांस रूपी पुंजी लेकर आए हो, मनुस जीवन आपको पराप्त हुआ है, जो इसका ठीक से लाब नहीं उठा रहे हैं, तो वो उस ह आरे हुए विपारी की तरह अपना जीवन नास करके जाएंगे। परमात्मा कहते हैं। दनवनता ना कोई, दनवनता सोजानियों, जिस पर राम नाम दन होई। अब यहां कि प्रमात्मा कहते हैं, सौदा आपने करना था, और कैसे करना था। ये मनुस जीवन की प्राप्ती, ये बार बार दाओ नहीं लगता। मनुस जीवन प्राप्त करके फिर सत्गुरू संत का मिलना ये बहुत ही मुश्किल और कठिन कारिये हैं। आप जी को अब दोनों दाओ लगे हैं, मनुस जीवन भी प्राप्त है और आप को सत्गुरू भी प्राप्त है। अब इसका आप जी को लाब उठाना होगा, यहां से पीछा छुटवाना होगा, असंग जनम का रोग यू जनम मर्टू का अब आपका आसानी से सरलता से कट जाएगा। थोड़े सी सावधानी बढ़ते हैं। यो सोदा फिरना ही रे संतो यो सोदा फिरना ही। अब जैसे लुहार कारीगर होता है, वो लोहे को गरम करता है। और गरम करके उस गरम गरम लोहे पर तुरंट चोट लगा देता है। तो उसका जो वो बनाना चाहता है वो तुरंट बन जाता है। और यदि जरा सा भी वो लोहा ठंडा हो जाता है। उसके उपर चाहे फिर सारे गन को और कूटले गन से वो कुछ नहीं कर पाता। वो लोहा ठंड से मस नहीं होता। टेडा मेडा हो जाता है। इसलिए ये मनुस जीवन जो आपका है ये आपका लोहा गरम है। इस लोहा गरम रहते यानि मनुस जीवन के सांस सेस रहते रहते। यदि आपने इसके उपर इसराम नाम की चोट मार ली तो आप इसका वो वस्तू बना लोगे जिस पर पंचे लोहा गरम किया गया था। अर्थात जिस उदेशे से आपको मानो सरीर प्राप्त हुआ था। अन्य था ये मनुस सरीर छोटने के बाद ये लोहा ठंडा हो जाएगा फिर ये टेड़ा मेड़ा मू लगेगा कुटे गदे सूर के आपके मुखोटे लगे फिरेंगे और फिर कुछ नहीं बन पावगा। ये किसी डूम भाट के गीत नहीं है ये गौड गीवन सिपरिचर नौलिज है बगवान का बताया अध्धात तुम्यान है जो दास धंडोरा पीट रहा है आपके लिए तो क्या बताते हैं यो सोदा फिर ना ही रे संतो ये सोदा फिर ना ही ये सोदा फिर ना ही रे संतो यो सोदा फिर ना ही लोहे के साथ आव जात है लोहे जैसा ताव जात है काया दे सराही रे संतो यो सोदा फिर ना ही योदम तूटे पेंडा फूटे योदम तूटे पेंडा फूटे हो ले खादर गामा ही रिसंतो यो सोदा फिर ना ही बाई तीन लोक और भवन चतूर दस तीन लोक और भवन चतूर दस सब जग सोदे आही रिसंतो यो सोदा फिर ना ही यो सोदा फिरना ही रिसंतो यो सोदा फिरना ही दुगने त्यगने किये चोगने किन हूं मूल गवाई रिसंतो यो सोदा फिरना ही यो सोदा फिरना ही रिसंतो यो सोदा फिरना ही उस दरगा में मार पड़ेगी उस दरगा में मार पड़ेगी फिर जम पकड़ेंगे बाही रिशन तो यो सोदा फिर ना ही आईए अब हम उन श्रधालों के अनुभव जानते हैं जो जगत गुरु तत्वदर्शी संत्र रामपाल जी महाराज जी से दिक्षा प्राप्त कर चुके हैं तथा उनके द्वारा बताए गए भक्ती मार प्रचल रहे हैं नमस्कार सर नमस्कार जी सर क्या नाम है आपका मेरा नाम चैंदरवान सिंगे सर कहां से आए हैं आप हमद प्रदेश के स्विपरिजला से आए सर संत्र रामपाल जी महाराज से नाम दिक्षा लेने से पहले क्या आप कोई भक्ती साथनवी करते थे एक्ष्ट रुपर्ण औरुट कोंशना को विश्नुरु परान पड़ी थूड़ी जनकारी थी खज़िए यह से लिए मैं पूजा पाड़ ब्रतादी करता था फिर जैसा जैसे बड़े हुए हम पड़े हुए दस्बे तक अड़ाई की हमने फिर एक हमारे जो किलास का दूस्ता वो सत्पाल जी महराज के यहां वक्ति करती तो मुझसे उनने बहुत बताया तो मैं वहां से नाम दिख ले स Sakpail ढ़िए महरा से नाम दिखशा लेने के बाद क्या आपको कोई लाब भी प्राप्त है लाब का वहां पर वक्ति करते कि लाब का तो सर जी हमें कोई ऐसा नई हुआ की लाब भी होता है वक्ति करने से वैसा था कि जो भाग मैं है वो मिलेगा इसलिए हम वहाँ पर वक्ति करते हैं लाब का तो हमिशन हुआ अई कटिक energía कोई भूब। हमारे BC भर में लाब के लिए छे वुद रह राब कर वाली से संत रामपलजी महराज की सरण में आने के बाद हम को बहुत लाव रहा और वहां पर आने के बाद ही हमको पता चला कि भक्ति करने से लाव होता है जैसे कि हम ने छह या साथ बूर करवा यह देत परमात में होको यहां मैंने अर्जी मतलगवाए कि गुरू जी मुझे बोर करवाना है तो गुरू जी ने कहीं, बिटा करवालो तो जब बोर करवाया मैंने, तो उनकी किरपा से इतना पानी मिला कि मेरे गाहमे आज किसी पानी इतना पानी है और फिर मैं सुगते में मुझे कोई दाव लेती थी कोई प्रियता आत्मा थेया या देव था कोई था ये मुझे पता नहीं है तो मुझे बहुत परिसान करता था तो मैं जब से गुरू जी से नाम लिया संतरामपाली महरा से तो मैंने दो मैंने के बाद वो भी ठीक हो गई और जो हमारी भगत्मती थी तो सर जी क्या बताओं बताओं कि मेरी दो साधी हुई है तो एक पतनी हमारी खता हो गई तो वो उसके सरीर में आती थी तो आती थी तो उस परिसान करती थी बात करती थी मेरे से बात करने आती थी तो बात भी करती थी तो जब मैं ये लोकट डालता था तो बात करने आई जब नाम लिया था मैंने तो उसने कही कि ये लोकट हिलो मैंने क्यों कि इसके मुझे तपन लग रही है मैंने कही मैं तो दीरे दीरे पर हमारी भगत पत्नी को समझ में आई पत्नी को उसने नाम ले लिया जब से बढ़िया हो गई उसकी विवाद महां से चली गए जो परिसान करती थी मेरे पेट मेजलन पढ़ती थी बहुत पहले सी कभी कोई पढ़ती थी एक बार जब अलपुर में सत्पाली करो ठीक हो जाओ गई तो कुछ नहीं हुआ वहाँ पर जलन पढ़ती रही पढ़ती रही गाह में आके फर थोड़ा बहुत इलाज कर बाया उससे पर दीर दीर एकाद महीने में अपने थोड़ी जोड़ी बंद हो गई फर वो कभी कभी और बीच बीच में लगी तब एक ब अब तो अड़ी मुश्कल है मेरे बैठना ही मुश्कल हो गया तो मैंने फोन नमर से संत्रामपाल जी महाराज के आरजी लगाई कि मालक मेरे पेट में जलन पढ़ रही हो आराम नहीं हो रहा हो तो नाम लेने के बाद उनने आरजी ले लेकिन मुझे उस टाइम से आराम के बाद कहीं आपको कोई नुकसान नहीं होगा? तो आप भगत समाज को क्या संदेश देना चाहते हैं? भगत समाज को मैं संदेश तो नहीं परास ना कर सकता हूँ कि देखो बगवान कोन है और सच्चा सद्गून कोन है? गीता के इसार समझें और इस समय में वो सच्चा सद्गून इस दर्ती पे आया है अपने जीवां कर अंगर आ और अपने दुक्त हैं। जुड़ानी के लिए किया करना होगा। जया चाहता एपने अपनों लगा कर बदा च से नामदान पड़ता है। वहां पता करके वहां पर जा करके नाम दीचे दे सकते हैं धन्यवाद सर धन्यवाद